अपने जीवन में कुछ भी नेगेटिव, नेगेटिव मतलब कोई challenge, don't discuss with anybody, it will only intensify. क्यों? क्योंकि जिसको आप सुना रहे हो उसने भी उसके बारे में फिर नेगेटिव, नेगेटिव मतलब रॉन्ग नहीं, नेगेटिव मतलब चिंता आपके लिए, नेगेटिव मतलब जिस भाषा में आपने बोला फिर उन्होंने उसको अपने संस्कार की भाषा में बोलना है। तो सपोज आपने किसी को सिर्फ बोला आज ना मेरी तबीयत ठीक नहीं है, आपने अपनी भाषा में बोला, आपने मुझे सुनाया, मेरी भाषा थोड़ी डिफरेंट है। अगर मैंने दूसरे को सुनाया, हमने कहा पता है आज तो वो इतने कमजोर थे उठ ही नहीं पा रहे थे, दैट इज माई वोकैबुलरी, क्योंकि अब वो मैं अपने संस्कार से सुनाऊंगी और मेरे संस्कार से तीसरे के संस्कार से पहुंचते पहुंचते दस लोगों की आपको कौन सी एनर्जी मिल रही है उस टाइम कि आप बहुत बीमार हैं, आप बहुत कमजोर हैं, आप बहुत, तो बिल्कुल शरीर ना चल रहा हो ना तो भी अगर कोई पूछे क्या हाल चल रहा है तो बहुत बढ़िया, सब फर्स्ट क्लास, आप बताओ, खत्म। सिर्फ डॉक्टर को बताना क्या हाल है, उसके अलावा nobody needs to know. Only anybody who has to do something about it needs to know it. Rest the world does not need to know it. The world, you tell them we are perfect, they will listen to it and they will say they are perfect. आपको दुआ मिल गई। तो सबसे दुआ ले लो। शरीर बीमार है सबको बोलो मैं बिल्कुल ठीक हूँ। अच्छा आप ठीक हो गए? हाँ मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। सब लोग बोलेंगे वो ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। इतनी एनर्जी आ जाएगी, नहीं जो ठीक था वो ठीक हो जाएगा, क्योंकि सबने भेजा वो ठीक है, वो ठीक है, वो ठीक है, वो ठीक है। एनर्जी, एनर्जी। लेकिन हम पहले बोलते टाइम नेगेटिव बोल देते हैं, फिर वो सुनते टाइम क्रिएट करते हैं, फिर वो चार लोगों को सुनाते हैं, फिर वो क्रिएट करते हैं, and we suddenly have lot of negative energy. And this means everybody, even a simple thing like a girl comes home, her parents will ask her सब ठीक चल रहा है ना घर में, वो चार छह चीजें सुना देती है। उन्होंने उस दिन ऐसा कह दिया, फिर उसने ऐसा कर दिया, फिर उन्होंने ये कर दिया, फिर उन्होंने वो कर दिया, आज तो मेरा झगड़ा भी हो गया था सुबह, ये भी हो गया, सुना के वो अपना चली जाती है, वो चली जाती है। लेकिन पेरेंट्स तो फ्री बैठे हैं घर पे। अब वो चिंतन चलता है आउट ऑफ कंसर्न, लेकिन चिंतन क्या चलता है, मेरी बेटी के साथ ऐसा हो रहा है, ऐसा हो रहा है। We don't even realise how much negative energy we invite into our life by doing that. इसीलिए अपनी प्रॉब्लम्स अपने तक रखो, उनके लिए रोज ब्लेसिंग क्रिएट करो अपनी प्रॉब्लम्स के लिए, मतलब उसके लिए एक हाई वाइब्रेशनल लाइन क्रिएट करो। पहले से ही उसकी लाइन बनाओ कि मुझे इस सिचुएशन के बारे में क्या बोलना है। जैसे शरीर बीमार है तो उसके बारे में क्या बोलना है, कैसा है वो शरीर, ठीक हो जाएगा, नहीं उसका तो मीनिंग है कि वो बीमार है, ठीक हो जाएगा नहीं बोलना, बॉडी इज परफेक्ट हेल्दी, सब बढ़िया, बस बोलते जाओ। क्योंकि जब आप ऐसा बोलेंगे सबसे पहली चीज जो उस लाइन को सुन रही है वो है आपका शरीर।
ये आप एक्सपेरिमेंट करके देख सकते हैं, स्पेशली रात को सोने से पहले का टाइम और सुबह उठते ही टाइम। अगर आपने रात को सोने से पहले बोला ना आज दर्द हो रहा है, आज ये दर्द हो रहा है, आज ये दर्द, एंड लास्ट थॉट क्रिएट कर दो ये दर्द हो रहा है, दर्द हो रहा है, और सो जाओ। मॉर्निंग में जितना वो दर्द रात को था उससे वो थोड़ा सा बढ़ा हुआ होगा। Why? Because six hours that thought has worked on the body. ये दर्द हो रहा है, ये दर्द हो रहा है। और अगर दर्द हो रहा है और रात को सोने से पहले बोलो सब परफेक्ट है, एकदम परफेक्ट है, अगले छह घंटे परफेक्ट होने का वाइब्रेशन बॉडी पे रेडिएट हो जाएगा और वो जो दर्द था वो हील होना शुरू हो जाएगा। Body is not about the body, body is also about the vibration which is going from here to the body. हम बहुत मेहनत करते हैं अपने शरीर को फिट रखने के लिए, लेकिन सारा दिन में जो हम नेगेटिव सोचते हैं या दूसरों के बारे में सोचते हैं या दूसरों के बारे में बोलते हैं, वो सबसे पहले हमारा शरीर सुनता है। तो अपने हेल्थ के लिए गॉसिप करना बंद कर दें। Don't talk about other people, क्योंकि सबसे पहली चीज़ वो हमारे शरीर के हर सेल पे वो एनर्जी पहुंच रही होती है, कितना नुकसान करती है। अगर आप एक दिन चेक करें कि आपकी कॉन्वर्सेशंस की क्वालिटी क्या है, आप किसी से मिले, आप पंद्रह मिनट बात की, या आपने किसी को फ़ोन किया, पंद्रह मिनट बात की, आप रखिए phone and just ask yourself, this conversation did it elevate me और did it bring me down? And next time I am going to be careful. Her conversation, her interaction, इसने मेरी एनर्जी को ऊपर लेकर गई या ये कॉन्वर्सेशन मेरी एनर्जी को नीचे लेकर आई। पार्टीज पे जाते हैं, हम कहते हैं पार्टीज पे हमें जाना होता है, हर पार्टी के बाद चेक करें कि आपकी एनर्जी ऊपर गई या आपकी एनर्जी नीचे आई, नहीं तो वो पार्टी ही आपकी एनर्जी का सबसे बड़ा डिप्लीटर बन जाएगी। इफ वहाँ जो आप खा रहे हैं वो नीचे ला रहा है आपको, जो आप पी रहे हैं वो नीचे ला रहा है आपको, जहाँ वो संग है वो नीचे ला रहा है आपको, और जो आप बातें कर रहे हैं अगर वो नीचे ला रहा है तो फिर हमारा जाना रिस्की था। हमें लगता है हम डी स्ट्रेस होने के लिए पार्टीज पे जाते हैं, हम हैप्पीनेस के लिए जाते हैं, लेकिन अगर उसकी वाइब्रेशन हमें नीचे लेकर आई तो वही चीज़ हमारे लिए डिप्लीटर बन जाएगी। अपनी लाइफ की डिप्लीटर्स ढूंढ के रखनी है। मेडिटेशन के लिए सेंटर पर जाना हो, टाइम नहीं है। पार्टी पे जाना हो, टाइम है।
तो हम चूज कर रहे हैं कि जहां मेरी वाइब्रेशन बढ़ सकती है, I am telling myself I don't have time, और जहां मेरी वाइब्रेशन घट रही है, आई से जाना ही पड़ेगा, उन्होंने बुलाया है, मैं नहीं जाऊंगा तो कल वो नहीं आएंगे। Whatever reason we give to ourselves. So we have to take care कि wherever I go, whatever I do, whatever I speak, it has to energize me. Negative conversations का हिस्सा भी नहीं बनना चाहिए। जैसे हम लोग डाइट प्रेफरेंस नहीं करते, हम कहते ये हम नहीं खाएंगे, तो इसी तरह ये हम नहीं सुनेंगे। वो लोग कोई और बात करते हैं, कोई और बात करते हैं, क्यों सुनना? हम कहते हैं एक कान से सुना दूसरे से निकाल दिया, हो नहीं सकता, क्योंकि जो एक कान से सुना वो यहां जाके यहां से निकलेगा, यहां तो छपेगा ही छपेगा। ये सारी चीजों की वजह से हमें पता नहीं चल रहा है कि हम क्यों, why are we not the highest version? We don't have to become the highest version. Highest version is normal. Lower जो हम हो रहे हैं उसको बंद करना है। तो इसलिए सबसे पहली चीज, एवरी डे में कम से कम 30 minutes to 60 minutes, ideally at least 30 minutes रखना है अपनी वाइब्रेशन को ऊपर उठाने के लिए। इट मीन्स दिन के शुरुआत में मेडिटेशन अब ऑप्शन नहीं होना चाहिए। It is not to be an option anymore, it is to be mandatory. मतलब मुझे सुबह अपने आप को उठाना ही है ऊपर, नहीं तो मेरा कवच स्ट्रांग नहीं बनेगा। और अगर नहीं स्ट्रांग बना तो मेरे ऊपर, आप सिर्फ एक घंटा फ्लाइट में बैठ जाओ, आपके ऊपर 300 लोगों का वाइब्रेशन एक घंटे के लिए पड़ा है। आप एक ट्रेन में बैठ जाओ, every place is people, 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 and people, people, people means vibration. तो अपने इम्यूनिटी सिस्टम को तो स्ट्रांग करना पड़ेगा ना सारा दिन लोगों के बीच रहने के लिए। फिर कुछ लोग बोलते हैं नहीं मुझे शहर से दूर जाके रहना है ना, हमें दूर जाके नहीं रहना, हमने सबके बीच रहना है। लेकिन अपने इम्यूनिटी सिस्टम को क्या करना है, ऊपर उठाना है, ताकि जब आपका वाइब्रेशन ऊपर जाता है तो लोअर वाइब्रेशन नहीं आते, लेकिन आपके हायर वाइब्रेशन क्या हो जाएंगे, आपके higher vibration, because energy will always flow from the higher to the lower, not from lower to higher. तो एनर्जी 10 की आपके ऊपर ऐसे नहीं जाएगी अगर आप 90 पे हो या 100 पे हो, आपकी एनर्जी उन पर जाएगी। आपके घर की एनर्जी ऐसी बन जाए कि लोगों का मन शांत हो जाए आपके घर आकर। बन सकता है या नहीं बन सकता? So now it's no more about big homes, prettier homes, it's about high energy homes.
और उस घर में सबसे पहले उस घर में रहने वाले एनर्जाइज होंगे हर रोज। और फिर जैसे ही कोई आएगा ना, उसका ध्यान आपके फर्नीचर पे, पेंटिंग पे, इस पे नहीं जाएगा। वो आते कहेगा भाई आपके घर आके बड़ी सुकून सी लग रही है। That is success. अगर किसी ने आकर कहा आपके घर आकर मुझे सुकून महसूस होता है, that is success. That is success. Success is not only what we buy, success is who we are. लेकिन उसके लिए घर में क्या होना चाहिए फिर? फिर घर में एनर्जी कैसी होनी चाहिए? तो इसलिए सबसे पहली चीज, दिन की शुरुआत में आधा घंटा कम से कम मेडिटेशन को अब ऑप्शनल नहीं रखना। ये मत सोचना मैं तो ठीक ठाक हूँ, मुझे करने की जरूरत नहीं है। सब जिनको कुछ कुछ थोड़ा अभी हुआ है वो एक दिन पहले तक ठीक ठाक ही थे, सडनली अफेक्ट होती है वो energy. And plus we are not doing this only for our self, don't we want to radiate good energy to everybody else? हमें कोई दिखता है जिसके पास खाना नहीं है, हमें बुरा लगता है, हम उसको खाना दे देते हैं। हमें दिखता है किसी के पास ये नहीं है, हम रुक के उसको वो, हमें ये नहीं दिखता कि लोगों के पास सुख शांति नहीं है। हमारा मन नहीं करता कि हम इतनी सुख शांति क्रिएट करें कि हम दूसरों को भी दे सकें। थोड़े दिन पहले हम जो मुरली स्टडी करते हैं रोज सेंटर पे, तो उसमें परमात्मा ने कहा बहुत जल्दी ऐसा दिन आने वाला है जो लाखों लोग खड़े होंगे और वो कहेंगे बस मुझे एक मिनट शांति का एक्सपीरियंस होना चाहिए, because it will reach to घोर कलयुग मीन्स that. And परमात्मा ने कहा आपके पास आपके कर्मों से इतना शांति और सुख का स्टॉक होना चाहिए कि आपसे मिलकर उनको एक मिनट में शांति और सुख मिल जाए। होना चाहिए ऐसी सेवा या नहीं होनी चाहिए? होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए? All the money put together हमें शांति नहीं दे सकती है। तो उस पे मेहनत की, वो आ रहा है, अब इस पे भी मेहनत करेंगे, ये भी आ जाएगा। Let's not deplete our power. कर सकते हैं थर्टी मिनट्स रखें मेडिटेशन के लिए रोज? टाइम है मेरे पास, बहुत टाइम है, बोलिए एक बार और रोज बोलिए इस लाइन को, because you will create a very beautiful relationship with time. समय भी एक एनर्जी है और समय के साथ एक प्यारा रिश्ता क्रिएट करना बहुत जरूरी होता है। बिल्कुल नहीं बोलना टाइम नहीं है, टाइम नहीं है, टाइम नहीं है, टाइम नहीं है, क्यों ऐसे हो रहा है मेरे साथ। मेरे पास बहुत टाइम है and time has always been very good to me. तो टाइम भी खुश हो जाएगा आपसे, बिकॉज टाइम के साथ भी तो एक कर्मा क्रिएट होता है ना। मेरा समय अच्छा नहीं चल रहा, कभी नहीं बोलना।
मेरा समय अच्छा नहीं चल रहा, कभी नहीं बोलना। बहुत देर हो गया, ये तो बहुत पहले हो जाना चाहिए था, मतलब समय has not been nice to me, never. समय भी नाराज हो जाता है नहीं तो। So be very careful with all energies. It's not just people, it's time, it's wealth, it's body, it's everything. इसीलिए वोकैबुलरी को चेंज कर दो तो हर एक के प्रति लाइन चेंज हो जाएगी। तो मेरे पास कितना टाइम है? बहुत टाइम है, पक्का? भाषा चेंज आज से नहीं बोले I don't have time for myself, I don't have time for my family, तो फिर टाइम गया किधर सारा? Actually it's not about time, it's about mind को एनर्जाइज नहीं करते तो हर चीज को ज्यादा टाइम लगता है करने में। जब हम वाइब्रेशन पे वर्क करना शुरू करेंगे, जो सबसे प्यारी चीज हो जाएगी, आपकी इंट्यूशन पावर बहुत हाई चली जाएगी। इंट्यूशन पावर ऐसी हाई चली जाएगी कि जो होना चाहिए बस वही थॉट आपको आएगी, दूसरी कोई थॉट नहीं आएगी। Because now you are working with a very clean, very clean, very pure mind. जो सिद्ध होने वाला है बस वही थॉट आएगी, दस थॉट आएंगी नहीं। और जो थॉट आपको आ गई और जो वर्ड आपने बोल दिया वो सिद्ध होगा ही होगा, क्योंकि आपकी वाइब्रेशन ऊपर चली गई है। जिसको दुनिया में कहते हैं सिद्ध पुरुष। सिद्ध पुरुष मतलब इन्होंने बोल दिया तो हो जाएगा। सिद्धि स्वरूप आत्मा, आपने बोल दिया हो जाएगा। ये सब लोग अचीव कर सकते हैं। वो जो सारा दिन सिर्फ स्वच्छ सोचते हैं, स्वच्छ बोलते हैं, तो उनके शब्दों और संकल्पों में प्योरिटी आती है। जहां प्योरिटी आती है वहां पावर आती है, और जहां पावर आती है आप जो बोलेंगे सामने वाले का भाग्य बदल जाएगा। सो, इतना टाइम बचेगा, इतना टाइम बचेगा, क्योंकि सारा जो सोचने में टाइम जाता है वो सारा बच जाएगा। And you just have one thought and it shall happen. Intuition power बढ़ जाएगी, वरी नहीं होगी क्या होगा क्या नहीं होगा, बोलो यही होगा। सो, सिर्फ कैसे हो जाएगा ये? सफाई रखने से। अगर रूम क्लटर्ड होता है तो, तो कुछ भी दिखाई नहीं देता, साफ होता है तो हर चीज पता चल जाती है। सो, इसके इतने ज्यादा बेनिफिट्स हैं कि आप देखते जाएंगे तो आपको लगेगा अरे I had not even imagined life ऐसे भी हो सकती है, लाइफ ऐसी भी हो सकती है कि मैं सिर्फ एक ही थॉट क्रिएट करूं किसी चीज के बारे में और वो हो जाए। इंट्यूशन से चलेंगे, लॉजिक से नहीं। ऑनलाइन आंसर नहीं ढूंढेंगे अपने, ऑनलाइन आंसर नहीं ढूंढेंगे, इनसाइड आंसर है। इंट्यूशन मतलब जो ट्यूटर अंदर बैठा हुआ है, इनसाइड। परमात्मा से कनेक्शन जुड़ गया, क्वेश्चन पूछा, आंसर मिल गया। ये करूं या ये करूं, सारे लोग बोलेंगे ये कर, वहां से आंसर आएगा ये कर, और इतना क्लियर होगा कि दो थॉट नहीं चलेगी उसके ऊपर।
तो चॉइस है, ऐसी जीवन बनाए या वही इसने वो किया उसने वो किया, वो भर के यहाँ पर मैला करे, क्या करे। तो वो है दिव्यता, डिविनिटी, सतयुगी वाइब्रेशन। तो आज से अपने को एक टाइटल दे दें, I am a सतयुगी सोल। बोलिए, रेडी है ना? I am a सतयुगी सोल। सतयुगी सोल का हाथ कभी भी, मतलब ये वाला हाथ, ये वाला हाथ ऐसे नहीं होगा कभी भी। मुंबई में ऐसे तो किसी का हाथ नहीं है, सबका ये वाला हाथ। अब ये वाला हाथ पे ऐसे होना चाहिए। कुछ नहीं चाहिए मुझे, कुछ नहीं चाहिए। मैं कौन सी वाली आत्मा हूँ? सबको देने वाली आत्मा। सब जो देते हैं उनको उनकी कैपेसिटी से ज़्यादा मिलता है, लेकिन जो ऐसे खड़े होते हैं वो जीवन भर ऐसे ही रह जाते हैं, विच मीन्स कंटेंटेड नहीं होते हैं, क्योंकि वो हमेशा चाहिए की साइड पे है। तो एक संकल्प रोज करना है, I am a सतयुगी सोल। सतयुगी सोल बोलने से हम कलयुगी वाइब्रेशन से डिस्कनेक्ट हो जाते हैं। जैसे आप मुंबई में हैं लेकिन आप बोले नहीं I am not Mumbai, I am from Delhi, तो ऑटोमेटिकली आपने एक एनर्जी दे दी मुंबई को, I don't belong here, I belong there. So I am a सतयुगी soul is a vibration. जैसे ही आपने वर्ड किया I am a सतयुगी सोल, आपके ऑरा के अंदर कौन सा वर्ड आ गया? सतयुगी। एनर्जी चेंज, एनर्जी चेंज। मुझे किसी से कुछ नहीं चाहिए, मैं सबको, मैं सबको देने वाली आत्मा हूँ। एनर्जी चेंज। रोज अपने आप को कहिए मुझे किसी से कुछ नहीं चाहिए। कुछ नहीं चाहिए मतलब फिजिकल नहीं, कुछ नहीं चाहिए मतलब नाम, मान, शान, मेरा कहना कोई माने, कुछ, मुझे किसी से कुछ नहीं चाहिए, मैं सबको देने वाली आत्मा हूँ। तीसरा, मैं परमात्मा का फरिश्ता हूँ। है? हम हैं, हम हैं, इतना धीमा, हम हैं, यस। तो मैं परमात्मा का फरिश्ता हूँ, मीनिंग परमात्मा मुझे यूज करके हर एक को सुख दे। ये रोज संकल्प करना है अपने लिए, मैं परमात्मा का फरिश्ता हूँ, परमात्मा मुझे यूज करके, wherever we are, wherever we are, it can be at work, in business, on the train, on a flight, wherever, परमात्मा मुझे यूज करके हर एक को सुख देता है। मुझसे मिलकर सामने वाली आत्मा उधर कनेक्ट हो जाए। अगर हम ये चार पांच संकल्प भी अपने लिए रख लेते हैं और उन संकल्पों को रोज पानी देते हैं, मतलब रोज उसको रिपीट करते हैं, I am a सतयुगी सोल, मुझे किसी से कुछ नहीं चाहिए, मैं सबको देने वाली आत्मा हूँ, मैं परमात्मा का फरिश्ता हूँ, परमात्मा मुझे यूज करके सबको सुख देते हैं।
बस अभी किसी मीटिंग में जा रहे हैं, किसी को मिलने जा रहे हैं, कहीं भी जा रहे हैं, जाने से पहले मैं सतयुगी आत्मा हूं, मुझे किसी से कुछ नहीं चाहिए, मैं इस मीटिंग में क्यों जा रही हूँ, परमात्मा का फरिश्ता हूँ, परमात्मा मुझे यूज करके सबको सुख देते। So while you are talking, while you are doing your business deal, while you are signing your contract, that is a doing, but in the being God's power and energy is going to everybody. उनको आपसे मिलकर अच्छा लगेगा, क्योंकि आपका ऑरा क्या होता जा रहा है। तो उसके लिए नेगेटिव शब्द अंदर कम करें, विच मीन्स स्ट्रिक्ट हो जाएं कि हम फ़ोन, टीवी, न्यूज़पेपर से अपने अंदर क्या डाल रहे हैं। याद रखिएगा, मेरा ऑरा मैला हो रहा है। In the name of entertainment don't consume negative vocabulary. So content से ध्यान रखेंगे, कॉन्वर्सेशन से ध्यान रखेंगे, भाषा में किसी के बारे में हम ये ऐसा ही है, ये ऐसा है, बहुत बढ़िया है, बहुत बढ़िया है, बहुत बढ़िया, दुआएं दें, दुआएं दें सबको। हर सिचुएशन अगर चैलेंज भी है, इसमें भी, इसमें भी कल्याण है, एंड होता ही है, बट बोलना है, बोलने से एनर्जी ठीक हो जाएगी, कल्याण तो आ ही जाएगा बाद में। इसमें भी कल, and when you keep saying this again and again, वो आपकी लाइफ की रियलिटी बन जाएगी कि आपकी लाइफ में कोई भी सिचुएशन आ जाए उसमें कल्याण ही होता है, क्योंकि you are saying it again and again for every situation कि इसमें भी कल्याण है।